Hello student, welcome to Science World. Today we will discuss about the isomerism and its type of class plus two. ठीक है, तो इसमें Isomerism पढ़ेंगे। Isomerism होती क्या है? ठीक है, तो Isomerism क्या होती है, जब हम किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड को लिखते हैं, उसका नेम वगैरह लिखते हैं, तो वो उसको हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप से लिख सकते हैं। मतलब कि मोलिकुलर फॉर्मूला तो सेम रहता है, मोलिकुलर फॉर्मूला तो सेम रहता है, ठीक है, लेकिन उसकी जो स्ट्रक्चर होती है ना वो डिफरेंट हो जाती है। ठीक है, जो मोलिकुलर फॉर्मूला है वो सेम रहता है और स्ट्रक्चर जो होती है वो डिफरेंट होती है। जैसे मान लो कि ये सी सिक्स एक्स फाइव, चलो मैं ये अभी एग्जांपल कराऊँगी फिर देखेंगे। बस ये याद रख लो Isomerism क्या होती है, मोलिकुलर फॉर्मूला सेम रहता है लेकिन स्ट्रक्चर डिफरेंट हो जाती है। ठीक है, तो अब जो ये है इसकी टाइप जो है वो दो टाइप की होती है। ठीक है, ये दो टाइप की होती है। ठीक है, तो कौन कौन सी टाइप्स होती है इसकी वो डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली जो टाइप होती है इसकी वो होती है स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चरल Isomerism। ठीक है, और जो सेकंड टाइप होती है हमारी वो होती है स्टीरियो Isomerism। ठीक है, एक स्ट्रक्चरल Isomerism, दूसरी होती है स्टीरियो Isomerism। आगे इनके भी पार्ट्स हैं। ठीक है, स्ट्रक्चरल Isomerism क्या होती है, ऐसे कंपाउंड जिनका मोलिकुलर फॉर्मूला सेम होता है लेकिन स्ट्रक्चर जो होती है, स्ट्रक्चर जो फॉर्मूला होता है, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला होता है वो अलग हो जाता है, उसको स्ट्रक्चरल Isomerism कहते हैं। ठीक है, तो आगे इसके काफी सारे टाइप्स हैं, उससे पहले मेरे साथ डेफिनेशन नोट कर लो कि Isomerism क्या होती है। डेफिनेशन है Isomerism की। तो देखो स्टूडेंट, ये Isomerism क्या होती है पहले वो देख लेते हैं। तो देखो सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम हो लेकिन स्ट्रक्चरल फॉर्मूला जो है वो डिफरेंट हो। ठीक है, different structure formula having different properties और उनकी प्रॉपर्टीज भी डिफरेंट हो। ठीक है, तो देखो Isomerism के जो टाइप्स हैं ये दो टाइप है। देखो स्ट्रक्चरल Isomerism और स्टीरियो। तो सबसे पहले जो स्ट्रक्चरल Isomerism है स्टूडेंट, इसके बारे में डिस्कस करेंगे, यही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्योंकि आगे ये फाइव टाइप्स का होता है। ठीक है, तो देखो स्ट्रक्चरल Isomerism क्या होती है पहले वो पता होना चाहिए। ऐसे कंपाउंड जिनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम हो लेकिन स्ट्रक्चरल फॉर्मूला अलग हो। ठीक है, मोलिकुलर फॉर्मूला सेम और स्ट्रक्चरल फॉर्मूला जो है वो डिफरेंट हो। तो देखो स्टूडेंट, इस वीडियो के एंड में मैं आपको नोट्स भी इसके प्रोवाइड करवा दूँगी, इनकी सबकी डेफिनेशंस जो है प्रॉपरली लिख के आपको दिखा दूँगी, आप वहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेना या आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी इसका जो लिंक है वो ले सकते हो। ठीक है, लेकिन फिलहाल आप इसके ऊपर कंसंट्रेट करो, अभी राइट मत करो, कुछ भी राइट मत करो, आप इसको अच्छे से समझो। ठीक है, इस जो वीडियो मैं बना रही हूँ अब ये इसमें मैं आपको एग्जाम्पल ले लेकर समझाने वाली हूँ, ठीक है। तो आप इनके एग्जाम्पल्स को बड़े अच्छे से देखो, अच्छे से समझो, दो बार वीडियो देखो, राइट मत करो, ठीक है। राइट करने के लिए मैं आपको नोट्स इसी वीडियो के लास्ट में मैं दो मिनट का पोज दूँगी, स्क्रीनशॉट वहाँ से ले लेना आप, ठीक है। और साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डाल दूँगी, आप वहाँ से भी ले सकते हो स्टूडेंट। फिलहाल इस वीडियो में आपका समझना ये जरूरी है कि Isomerism होती क्या है। Isomerism होती क्या है स्टूडेंट, कार्बन को उसकी चेन की फॉर्म में, जब हम ऑर्गेनिक कंपाउंड को चेन की फॉर्म में लिखते हैं तो उसको बड़े अलग अलग तरीके से लिखा मिलता है। जैसे मान लो कहीं आपको ये रिंग लिखी मिल गई, लेकिन कहीं पे ये सी सिक्स एच सिक्स लिखा मिल गया, तो इसको अलग अलग तरह से लिखना ही Isomerism कहलाता है। तो सबसे पहले जो स्ट्रक्चरल Isomerism है स्टूडेंट, इसका फॉर्मूला तो सेम रहेगा लेकिन स्ट्रक्चर अलग अलग होती जाएँगी, ठीक है। तो इसकी जो टाइप्स है ना स्ट्रक्चरल Isomerism की, वो मैं डिस्कस कराऊँगी, करूँगी आपके साथ, ठीक है। स्ट्रक्चरल Isomerism, तो देखो स्ट्रक्चरल Isomerism का सबसे पहला पार्ट है चेन, ठीक है, चेन Isomerism। तो देखो चेन Isomerism में होता क्या है स्टूडेंट्स, देखो जो कंपाउंड होता है उसका मोलिकुलर जो फॉर्मूला होता है वो तो सेम रहता है, ठीक है। मोलिकुलर फॉर्मूला क्या रहता है स्टूडेंट, सेम रहता है, लेकिन डिफरेंट कार्बन एटम नंबर, जो कार्बन है ना मेन चेन के, वो अलग हो जाते हैं, ठीक है। देखो कैसे, ठीक है, देखो मैं एग्जांपल लेके बता रही हूँ। देखो आपने लिखा C H two C H three, sorry C H three C H two, C H three C H two C H two C H two, इसको क्या लिखते हो आप, एन ब्यूटेन। क्या लिखते हो, एन ब्यूटेन, है ना, कॉमन नेम है इसका एन ब्यूटेन। कितने कार्बन है यहाँ, चार कार्बन एटम है, ठीक है, चार कार्बन एटम है, इसको ब्यूटेन कह रहे हो आप, ठीक है। तो अगर यहाँ बात करूँ मैं, देखो ध्यान से देखना इसको, बड़े ध्यान से देखना, कॉमन नेम है ये जो मैं लिखने वाली हूँ फिलहाल, इसको एच से पूरा कर देना। तो देखो यहाँ पर कार्बन एटम तीन की चेन है, स्ट्रेट चेन देखनी है आपने, स्ट्रेट फॉरवर्ड, ठीक है। या फिर यहाँ भी छोड़ो, चलो आप यहाँ देखो, अब चार कार्बन है, चार कार्बन लिख दिए भाई, ठीक है। लेकिन जो आपकी नेमिंग में है, चेन में है, वो कितने हैं, ओनली थ्री कार्बन है स्टूडेंट्स। ये गलत है, चार कार्बन नहीं है, इसको हम काउंट करेंगे वन टू थ्री। यहाँ पे कौन सी नेमिंग हुई, सारे आप आईयूपैक रूल्स जो है पढ़ चुके हो, तो ये कोई नेमिंग नहीं हुई, ये सिर्फ तीन की चेन बनी। लेकिन इसका नाम क्या है स्टूडेंट, इसका नाम है आइसोब्यूटेन। मैंने कॉमन नेम करवाए थे, वहाँ आपने देखा होगा ये आइसोब्यूटेन है और ये एन ब्यूटेन है, ठीक है। अब देखो ये भी ब्यूटेन, ये भी ब्यूटेन, लेकिन फर्क किसका है, कार्बन एटम्स का फर्क है। तो ये चेन Isomerism है जिसमें कार्बन एटम्स का फर्क हो, ठीक है स्टूडेंट्स। इसी तरह से आप ये भी कर सकते हो आइसोपेंटेन और एन पेंटेन, ठीक है, एन पेंटेन और आइसोपेंटेन, ठीक है ना? तो ये आपकी जो है चेन Isomerism होगी। नेक्स्ट चलते हैं हम सेकंड पार्ट। तो जो सेकंड है वो है पोजीशन Isomerism. तो देखो कंपाउंड जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम रहे, ठीक है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम रहे लेकिन जो पोजीशन है वो क्या हो जाए, डिफरेंट, यानी कि अलग हो जाए, ठीक है। पोजीशन डिफरेंट है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो है वो क्या रहेगा, सेम रहेगा। अब इस केस में क्या होगा, आपका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है वो सेम है, ठीक है, लेकिन पोजीशन चेंज हो जाएगी। ये तो बहुत ईजी है। जैसे देखो आपने C H three, C H two, C H double bond C H two, क्या क्या नाम बना इसका, एक दो तीन चार, ठीक है, क्या नाम बना इसका, ब्यूट, इधर से शुरू करेंगे, one two three four, one ene, but one ene बन गया। लेकिन अगर आपने इसको ऐसे लिख दिया C H three C H double bond C H C H two, तो ये क्या बन गया, ब्यूट टू इन। तो देखो स्टूडेंट, इन दोनों में जो पोजीशन है वो अलग है, पहले यहाँ डबल बॉन्ड था, अब यहाँ बन गया, ठीक है, ये डबल बॉन्ड था पहले, अब यहाँ बन गया, पहले एक पे था डबल बॉन्ड, अब दो पे डबल बॉन्ड बन गया, पोजीशन डिफरेंट होगी लेकिन मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है। इसमें काउंट करो सी चार है, इसमें काउंट करो सी चार है, एच भी दोनों में बराबर है। तो जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम हो, पोजीशन डिफरेंट हो, उसको क्या बोलते हैं हम, पोजीशन Isomerism, ठीक है। बड़ा इजी सा है, इसमें कुछ खास नहीं है। एल्केन, एल्कीन, एल्काइन सबके अंदर जो है ये यूज होते हैं। इसी तरह से प्रोपेनॉल का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं हम, C H three, C H two, C H two, O H, ठीक है। यहाँ पे पोजीशन वन पे थी, C H three, C H, O H, C H three, यहाँ पोजीशन टू पे होगी, ये वन है, वन ओल है, ये टू ओल है, ठीक है। पोजीशन ही तो चेंज हुई है बस, फॉर्मूला तो सेम है। तो ये पोजीशन Isomerism होती है, ठीक है। तो आपको ये राइट करने की जरूरत नहीं है, बस समझो, लास्ट में मैं पोस्ट करूंगी, वहां से आप स्क्रीनशॉट ले लेना। तो स्टूडेंट आगे आता है, अ, फंक्शनल Isomerism. तो इसमें भी सेम रहेगा, सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, बट देखो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सब में सेम रहेगा क्योंकि Isomerism में मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम रहता है, ठीक है। Same molecular formula but different, different functional group, functional group अलग रहेगा। देखो molecular formula same, functional group अलग, ये कैसे हो सकता है? तो हो सकता है बड़े इजीली। जैसे C two, C two H six O को देखो जरा ध्यान से देखना, देखो सी टू है यहाँ पे, C H three, C H three O, तो एच सिक्स हो गए। तो ये देखो ये कौन सा ग्रुप बना, सबको पता है कौन सा ग्रुप है, डाईमिथाइल ईथर है, ठीक है। क्या है ये, डाईमिथाइल ईथर। ध्यान से देखना ऑक्सीजन कहाँ पे है, कौन सी पोजीशन पे है, ध्यान से। अब इसी फॉर्मूले को मैं ऐसे भी तो लिख सकती हूँ, C H three, C H two, O H, इसका नाम क्या बना, इथाइल अल्कोहल। तो यहाँ पे तुमने क्या नोट किया, देखो यहाँ भी C two H six O है, यहाँ भी C two H six O है, तो दोनों का मोलिकुलर फॉर्मूला तो सेम है लेकिन फंक्शनल ग्रुप अलग है। यहाँ कौन सा ईथर वाला ग्रुप लगा हुआ है, आर ओ आर डैश, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आर ओ एच लगा हुआ है, तो फंक्शनल ग्रुप का अंतर आ गया ना। तो फंक्शनल ग्रुप जहाँ पे अलग हो, ठीक है, लेकिन मोलिकुलर फॉर्मूला सेम हो, तो वे, वे वो कौन सी आइसोमेरिज्म होती है, फंक्शनल आइसोमेरिज्म। तो नेक्स्ट आइसोमेरिज्म पे चलते हैं। नेक्स्ट आता है स्टूडेंट मेटामेरिज्म। तो ये क्या होते हैं, जिनका मोलिकुलर फॉर्मूला सेम हो, ठीक है, और फंक्शनल ग्रुप भी सेम हो, फंक्शनल ग्रुप भी सेम हो, लेकिन डिफरेंट क्या हो, different number of carbon chain, यानी कि जो कार्बन की चेन है ना, कार्बन की चेन वो डिफरेंट हो, ठीक है, on both side of functional group, functional group के दोनों साइड, ठीक है। एक एग्जांपल लेती हूँ तभी आपको ज्यादा क्लियर होगा। देखो मैं यहाँ ले लेती हूँ C four H ten O, ठीक है, तो इसको मैं देखो दो तरीके से लिखूंगी, ध्यान से देखना, C H three C H two O C H two C H three, ये लिखा, ध्यान से देखो। और इसी को मैंने C H three O C H two C H two C H three ये लिखा। अब देखो आपको खुद ही अंतर नजर आ रहा होगा। पहले यहाँ पर मतलब कि रहेगा सेम, फंक्शनल ग्रुप सेम है, ये भी देखो क्या है, ईथर है, है ना, ईथर है, ये भी, ये भी ईथर है, लेकिन इनकी पोजीशन जो है ना, कार्बन चेन जो है वो अलग हो गई, ठीक है। फंक्शनल ग्रुप सेम रहेगा, मोलिकुलर फॉर्मूला सेम रहेगा। देखो मोलिकुलर फॉर्मूला यहाँ भी यही है, यहाँ भी यही है, लेकिन है यहाँ भी ईथर, ये देखो आर ओ आर डैश, ठीक है, यहाँ भी आर ओ आर डैश है, लेकिन फर्क क्या है, फर्क ये है दोनों साइड इक्वल वाला ईथर है, टाइप का फर्क आ गया, ठीक है, कार्बन चेन की टाइप का। ये क्या हो गया, डाईथाइल ईथर, ये क्या है, मिथाइल प्रोपाइल ईथर, ठीक है। तो देखो जहां पर इसकी जो चेन है, चेनिंग में डिफरेंस आ जाए लेकिन ग्रुप सेम रहे तो मोलिकुलर फॉर्मूला सेम रहे तो वो मेटामर्स हैं। नेक्स्ट है स्टूडेंट टोटोमेरिज्म, टोटोमेरिज्म, ठीक है। तो इस तरह के कंपाउंड क्या होते हैं जिनका मोलिकुलर फॉर्मूला जो है सेम हो, ठीक है, और जो फंक्शनल ग्रुप है, फंक्शनल ग्रुप, ठीक है, फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट हो, ठीक है, तो फंक्शनल ग्रुप के जो एलिमेंट्स है ना वो भी डिफरेंट होंगे, मतलब फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट डिफरेंट लगे हुए होंगे, ठीक है। तो जैसे देखो आप molecular formula C two H four यहाँ पे लेती हूँ मैं एग्जाम्पल, इसको इरेज करती हूँ। तो यहाँ देखो स्टूडेंट सी टू है, सी टू है, ओ एच है, ये ओ एच है, ये ओ एच है, ठीक है। तो देखो डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप है, देखो मोलिकुलर फॉर्मूला सेम है लेकिन फंक्शनल ग्रुप अलग है। इधर कार्बोक्सिलिक है, देखो सी डबल ओ एच है, लेकिन इधर क्या है, सी एच ओ है, एल्डिहाइड है। तो देखो फंक्शनल ग्रुप अलग है लेकिन फिर भी क्या है, इनका मोलिकुलर फॉर्मूला सेम है। तो इस तरह की आइसोमेरिज्म को बोलते हैं टोटोमेरिज्म। स्टीरियो आइसोमेरिज्म में कुछ नहीं है स्टूडेंट, जो कंपाउंड जिनका मोलिकुलर फॉर्मूला सेम होता है, ठीक है, और सेम ही स्ट्रक्चर फॉर्मूला होता है, लेकिन उनकी अरेंजमेंट जो होती है ना एटम और ग्रुप को लगाने की, ठीक है, एटम का जो स्पेस होता है किधर ग्रुप को लगाना है एटम को, वो अलग होती है, ठीक है, उसको स्टीरियो Isomerism कहते हैं, या फिर उसको हम इस फिनोमिना को पूरे को स्टीरियो स्टीरियो Isomerism कहते हैं, ठीक है। ज्योमेट्रिक और ऑप्टिकल टाइप की होती है ये, ठीक है। तो ज्योमेट्री और ऑप्टिकल टाइप जो है ये हम नेक्स्ट वीडियो में, वैसे ये आपके सिलेबस में है नहीं है, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर भी ट्राई करूंगी कि आपको उनके बारे में बताऊं, वैसे है नहीं आपके सिलेबस में वो, ठीक है। तो एक बार इन सबको आपने समझ लिया है, तो अब मैं आपको स्क्रीनशॉट देती हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो स्टूडेंट इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, सारी Isomerism यहाँ पर लिखी हुई है मैंने, और अगर आपको ज़्यादा डिटेल्स में चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हो। और मेरी वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और इसी के साथ सब्सक्राइब का बटन दबाइएगा ताकि अगली वीडियो जैसे ही अपडेट हो तो आपको साथ के साथ नोटिफिकेशन मिले। तो ये स्क्रीनशॉट ले लिया आपने। नेक्स्ट वीडियो में हम ऑप्टिकल Isomerism के बारे में हल्का फुल्का डिस्कस करेंगे, वैसे वो आपके सिलेबस में नहीं है। Thank you.